हेलो फ्रेंड्स, तो एक और IPO आ चुका है, that is Tracxn Technologies Limited. So क्या हमें इस IPO में अप्लाई करना चाहिए या नहीं अप्लाई करना चाहिए, और ये चीज़ जानने के लिए हमें देखना पड़ेगा इस कंपनी का business model क्या है, इस कंपनी का Balance Sheet कैसा है, वैल्यूएशन कैसा है, क्यों ये IPO लेकर के आ रहे हैं एंड इसमें क्या क्या रिस्क फैक्टर है एंड IPO डिटेल। और मैं लास्ट में बताने वाला हूं कि मैं अप्लाई करूंगा या नहीं। बाय द वे मैं ये बता दूं कि ये कंपनी एचएसआर लेआउट में ही है, जहां पे बैंगलोर में मैं रहता हूं। हार्डली 500 मीटर्स अवे है, not 500, at least 300 metres away. मैं हार्डली 2 मिनट वॉक करके जा सकता हूँ। चूंकि मेरा भी स्टार्टअप यहाँ पे ही है, work India. By the way अब मैंने वहाँ से रिज़ाइन कर दिया है। तो Tracxn के बारे में काफ़ी कुछ मैंने पहले से सुन रखा है कि यार बहुत ये लोग को हायर करते हैं, यहाँ पे आर्टिशन वगैरह की सारी चीज़ें, सब कुछ हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। सबसे पहले कंपनी की वेबसाइट पे चलते हैं और देखते हैं कंपनी करती क्या है। तो Tracxn जो है एक ऐसी कंपनी है जो मेनली डेटा को लेकर के लोगों को हेल्प करती है। एंड when I से लोगों को, मतलब एक्चुअली कंपनीज को। तो आप यहाँ पे वेबसाइट पे देख सकते हो, technology plus human in loop for deal discovery, tracking 1.4 million entities through 1800 feeds वगैरह वगैरह आप यहाँ पे देख सकते हो। Tracxn is research partner of choice, 850 plus investors, corporates, governments, ये सारी चीज़ें। एंड डील डिस्कवरी में यहाँ पे आप देख सकते हो इनकी ऑफरिंग्स क्या क्या है। बाय द वे ऑफरिंग्स पे अगर हम क्लिक करें तो हमें दिखाई देगा कंपनीज के लिए है, इन्वेस्टर्स के लिए है, फंडिंग के लिए है, एक्विजिशन के लिए, पीपल के लिए। बेसिकली आप समझ लो अगर आपको डेटा से रिलेटेड एनालिसिस करवाना है ना, तो ये कंपनी आपका काम कर देगी और ज़्यादातर इन्वेस्टर्स के लिए बहुत काम का आता है ये। सो अब आपको समझ में आ गया कि Tracxn करती क्या है और इसका रेवेन्यू मॉडल भी आपको समझ में आ गया कि जो डेटा लेगा जाहिर सी बात है वो पैसा भी इनको देगा। लेकिन कितना पैसा ये कमाते हैं, प्रॉफिटेबल है या नहीं है, उसको ज़रा देख लेते हैं। सो ये आप यहाँ पे देख सकते हो टोटल एसेट। अब ये क्वार्टर वाइज डेटा इन्होंने दिया हुआ है, यहाँ पे दिख रहा है आपको, है ना। ये इनका एसेट क्वालिटी है जो कि ऑलमोस्ट मेंटेन्ड है या फिर आप कह सकते हो हल्का फुल्का इंक्रीमेंट है। टोटल रेवेन्यू ये दिख रहा है आपको, रेवेन्यू ये फ्लक्चुएटिंग है but at least up down के रेंज में अगर आप बोलोगे तो 50 करोड़ के आसपास मेंटेन्ड है। Profit negative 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 negative, अब जाकर के ये प्रॉफिटेबल हुआ है, वो भी लगभग लगभग 1 करोड़ का, उससे भी कम है एक्चुअली 0.9 करोड़। ये नंबर सारे करोड़ में है बाय द वे। तो 1 करोड़ का इसका प्रॉफिट है। तो एटलीस्ट आपको एक चीज जो समझ में आई है कि प्रॉफिटेबल जस्ट अभी अभी हुई है, जस्ट अभी अभी हुई है। सो गुड, इन्होंने प्रॉफिट करना भी शुरू कर दिया है, ओके ठीक है। तो फिर ये IPO क्यों लेकर के आ रहे हैं? अब तो प्रॉफिटेबल भी हो गए ना। क्या ये कंपनी का एक्सपांशन करना चाहते हैं, क्या ये कंपनी के लिए कुछ नया चीज़ या फिर कुछ इनोवेशन में ऐड करना चाहते हैं, कुछ एक्विजिशन करना चाहते हैं ताकि इस कंपनी को नई रफ्तार मिले। तो ज़रा देख लेते हैं कि क्यों लेकर के आ रहे हैं।
सो आप यहाँ पे ऑब्जेक्टिव देख सकते हो, to achieve the benefit of listing equity shares, बस इतना ही ऑब्जेक्टिव है। यानी कि ये कंप्लीट ऑफर फॉर सेल है, यानी कि जो पहले के ओनर्स हैं वो अपना स्टेक बेच रहे हैं, सिर्फ इतना ही है। No expansion plan, no growth plan, nothing. जो आपका पैसा है वो सिर्फ और सिर्फ जाएगा प्रमोटर्स के पास। काफ़ी तो पार्शियल एग्जिट ले रहे हैं और काफ़ी फुल एग्जिट भी ले रहे हैं। आपको लग रहा होगा कि लेकिन यार ये लोग पचहत्तर रुपये में लेके आ रहे इनको क्या फ़ायदा होगा। अरे भाई, इनको अगर आप देखोगे आ, कि इनके पास कौन से प्राइस पे ये पड़ा हुआ है, तो हमेशा जाहिर सी बात है जो कंपनी से पहले से जुड़ा हुआ है उसके उसके पास काफ़ी सस्ता पड़ा हुआ होगा। तो अगर आप देखोगे फाउंडर्स जैसे हैं ज़ीरो पॉइंट टू पैसे पे पड़ा हुआ है, ज़ीरो पॉइंट टू पैसा, मतलब आप समझो। उसके अलावा बिनी बंसल, सचिन बंसल, आप देख रहे हो ये लोग सेल कर रहे हैं यहाँ पे। जितने भी लोग हैं इनके पास एक रुपया, दो रुपया, पाँच रुपया इतने पे पड़ा हुआ है, तो इनका तो सत्तर गुना बन गया ना। अगर किसी का डेढ़ रुपया, दो रुपया पे बना है और अस्सी रुपये में वो बेच रहा है तो उसका तो पचास गुना, साठ गुना, सत्तर गुना बन गया। और ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा बना रहे हैं इनका, दस कंपनियों में ऐसे यार ये लोग इन्वेस्ट करते हैं तो उसमें से दो तीन ही चलती है, चार पाँच तो चलती भी नहीं है ना, उनका IPO भी तो नहीं आता। तो ये ऐसे ही है। तो हमें सत्तर गुना में ये नहीं सोचना कि इनका सत्तर गुना बना हमारा कुछ नहीं बना, ऐसा नहीं है। बट मेन पॉइंट है कि अब अगर इसमें इनको इतना ही दम दिख रहा था तो बहुत ही रेयर केस में इनको यहाँ से एग्जिट करना चाहिए था, शायद एग्जिट नहीं करना चाहिए था, मुझे ऐसा लगता है, which is not good news. आप सोचो एक कंपनी है जो आप चला रहे हो सात आठ सालों से और अभी अभी जस्ट वो प्रॉफिटेबल हुई है, और मजेदार बात है कि ये एसेट लाइट मॉडल है, यानी कि अब आप अगर आपको वो प्रॉफिटेबिलिटी का क्रक्स आपके हाथ लग गया है तो आप प्रॉफिटेबिलिटी को बढ़ाओगे ना, जब थोड़ी अच्छी प्रॉफिटेबिलिटी हो जाएगी तब आप IPO लेकर के आओगे। थोड़ी एक छोटा सा भी प्रॉफिट होना शुरू हुआ, चलो फटाक से IPO लेकर के आते हैं। तो ये लगभग तीन सौ करोड़ का IPO है और कंपनी का जो मार्केट कैप है वो लगभग लगभग पाँच आठ सौ करोड़ का है। तो ये एक कंसर्न है मेरे माइंड में एटलीस्ट कि यार अभी तो कंपनी बनाई थी, अभी तो प्रॉफिटेबल होना शुरू हुई थी, इतनी जल्दी IPO क्यों लाना है। और ये IPO कोई एक्सपांशन के लिए भी नहीं आ रहा है, ये सिर्फ और सिर्फ अपना स्टेक बेचने के लिए आ रहा है। तो ये एक कंसर्न मैंने आपको बता दिया कि मुझे नहीं लगता कि अभी इतनी जल्दी जरूरत थी इसका IPO लाने की। चलो ठीक है, लायक तो भी कोई बात नहीं है। अब वैल्यूएशन के एंगल से अगर आप देखोगे तो चूंकि इसका प्रॉफिट सिर्फ और सिर्फ एक करोड़ का है, अगर इसको आप एक्स्ट्रापोलेट करोगे तो साल भर में क्या होगा, चार क्वार्टर में चार करोड़ का प्रॉफिट हो सकता है, है ना। इसी तरीके से हम एक्स्ट्रापोलेट करके देखते हैं तो इसका जो पी आ रहा है वो लगभग ढाई सौ के आसपास आ रहा है, ढाई सौ के आसपास आ रहा है। आप सोचो, which is very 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 expensive. मतलब एक ऐसी कंपनी जो अभी तक घाटे में थी, जस्ट अभी अभी प्रॉफिट में आई है, वो अगर ढाई सौ के पी पे लिस्ट होगी तो वहाँ पे रिटर्न बनने का चांस बहुत ही कम है। हाँ, अगर ये बहुत ही रीजनेबल प्राइस पे आती, बहुत ही रीजनेबल प्राइस पे, तो भी हम सोचते हैं कि चलो यहाँ पे मार्जिन्स हैं, जैसे हमने लास्ट जो IPO एनालिसिस किया था इलेक्ट्रॉनिक मार्ट इंडिया, वो अठारह के पी पे आ रही थी और ये ढाई सौ के पी पे आ रही है। इन्वेस्टर्स का इसमें फ़ायदा नहीं है, इसमें प्रमोटर्स का फ़ायदा है, बट इन्वेस्टर्स का इसमें उतना फ़ायदा नहीं होगा। हाँ, अगर आपको लगता है कि नहीं ये business model जो है डेटा वाला है तो ये सेटेलाइट है, फ्यूचर में अच्छा करेगा, तो मेरे हिसाब से बहुत लॉन्ग टर्म के लिए अगर कोई सोच रहा है तो भले इसमें अप्लाई करे। बट मुझे लगता है कि लिस्ट होने के बाद हो सकता है ये नीचे मिल जाए, तो अगर आपको फ्यूचर इसमें बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है तो मे बी आप धीरे धीरे एक्यूमुलेट लिस्टिंग के बाद शुरू कर सकते हो, नॉट अभी। और एक दो क्वार्टर और देख सकते हो कि इनका प्रॉफिटेबिलिटी कितना बढ़ रहा है। तो मेरे लिए एक कंसर्न था कि ये पर्पस जो इनका IPO का है वो मुझे सही नहीं लगा। पर्पस कंपनी का एक्सपांशन का नहीं है जो पैसा जा रहा है। Number two valuations and number three जो मुझे एक प्रॉब्लम और देखी इनके डीआरएचपी में, वो मैं आपको एक बार पढ़ के दिखा देता हूँ। तो ये इनका डीआरएचपी है जो कि मैंने डाउनलोड करके रखा हुआ है। तो ये आप देख सकते हो कि फिस्कल 2019-2021 में इनका जो अट्रीशन था भाई साहब 67% 2019 में, 66% 2020-20 में एंड 40% 2021 में। Includes voluntary and non voluntary सब कुछ है, अंडर परफॉर्मेंस भी इसमें सब कुछ आता है, लेकिन फिर भी 40% एट्रिशन काफ़ी होता है। अच्छा, जो मैं तभी आपको बता रहा था कि मेरा पर्सनल जो मैंने सुना है, आ, मैंने ऑफिस के बाहर बहुत बार आई थिंक 2019 वगैरह में देखा था, बहुत लोगों की लाइन लगी होती है हायरिंग के लिए, बहुत लोगों की। तो मुझे लगता है कुछ तो मे बी डेटा कलेक्शन से रिलेटेड वो बहुत हायरिंग करते होंगे, इसीलिए अट्रीशन भी यहाँ पे मुझे ज़्यादा दिख रहा है। तो एक दो आई थिंक इंटरव्यू में किसी ने मुझे बताया था जब मैं वर्क इंडिया के लिए इंटरव्यू लेता था कि यहाँ पे अट्रीशन बहुत ज़्यादा है, तो वो चीज़ मुझे डेटा में भी यहाँ पे इन्होंने डीआरएचपी में मेंशन की है। तो ये मेरे लिए एक तीसरा कंसर्न था। तो अब आपको business model समझ में आ गया, कंसर्न समझ में आ गया, वैल्यूएशन समझ में आ गया। थर्ड है IPO डिटेल्स को एक बार देख लेते हैं कि IPO डिटेल क्या है। तो ये जो IPO डिटेल है वो 10 अक्टूबर यानी आज के दिन ओपन हो चुका है। 12 अक्टूबर को लास्ट डेट है, 17 को अलॉटमेंट होगा, 18 को इनिशिएशन रिफंड हो जाएगा अगर आपको नहीं लगा तो, और 20 तारीख को इसकी लिस्टिंग हो जाएगी। 75 से 80 रुपए की रेंज में ये IPO आ रहा है और लॉट साइज जो होगा 185 शेयर्स का होगा, यानी 14,800 का आपका एक लॉट बनेगा। 185 शेयर्स 80 रुपीज़ अगर आप मैक्स के हिसाब से पकड़ के चलते हो तो। तो इसका एक बार ग्रे मार्केट प्रीमियम भी देख लेते हैं। तो आप देख सकते हो इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम जो चल रहा है वो छः रुपये का फ़िलहाल चल रहा है। और अगर इसका जो IPO अगर हम मैक्स प्राइस माने अस्सी रुपये का प्राइस है और छः रुपये का ग्रे मार्केट प्रीमियम यानी कि लगभग आठ परसेंट का ग्रे मार्केट प्रीमियम है, यानी कि बहुत ग्रेट ग्रे मार्केट प्रीमियम नहीं है। अब आठ परसेंट के लिए अगर आपको लगता है कि हाँ यार रिस्क लेना चाहिए ऐसी कंपनी में जहाँ पे ऑफर फॉर सेल आ रहा है और फिर जैसे मैंने बाकी सब कुछ एक्सप्लेन किया, तो आप जा सकते हो। लेकिन मैं आ, आपको एक चीज़ ज़रूर बताना चाहूँगा, जैसे आपने डेट देखा कि अगर इसका 12 तारीख को क्लोज़ हो जाएगा IPO और जो लिस्टिंग होगी वो 20 तारीख को होगी, तो ये आठ दिन में अगर मार्केट में कुछ बहुत बड़ा फ्लक्चुएशन होता है, किसी भी रीज़न की वजह से मार्केट नीचे आता है, तो ये आठ परसेंट अचानक से गायब हो जाएगा।
तो ये अगर हाँ अगर यही ग्रे मार्केट प्रीमियम मान लो पचास परसेंट का होता तो ये गायब भी होता तो कितना गायब होता? अरे गिर पड़ के कम से कम दस पाँच परसेंट तो मिलता, कुछ तो मिलता, एटलीस्ट प्राइस पे तो निकल जाता, लेकिन आठ परसेंट थोड़ा ज़्यादा रिस्की मुझे लगता है। So this is about grey market premium. अब क्या मैं इस IPO में अप्लाई करने वाला हूँ? आंसर है नहीं, मैं नहीं अप्लाई करने वाला हूँ। उसका रीज़न मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया जो मेरे कंसर्न्स हैं, क्योंकि ये बहुत सुपर अट्रैक्टिव कंपनी या फिर आ, मुझे नहीं लग रही है एटलीस्ट। देखो ये डेटा और ये सारी चीज़ें ना अच्छा सेक्टर है, मतलब इसमें प्रॉब्लम नहीं है। फ्यूचर में जितना डिजिटाइजेशन बढ़ेगा इस तरह की कंपनियों की ज़रूरत भी बढ़ेगी। बट अभी जिस हिसाब से इसका प्रॉफिटेबिलिटी और जिस पर्पज़ से ये IPO लेकर के आया जा रहा है और जो मैंने देखा है इनका अट्रिशन वगैरह का सारा सीन, मुझे नहीं लग रहा है कि कुछ ऐसा मेरे हाथ से छूट जाएगा, अरे यार अप्लाई नहीं किया तो बहुत कुछ छूट जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। मुझे लग रहा है लिस्ट होने के बाद हो सकता है जितने प्राइस पे है उससे नीचे भी मिले, अगर लेना है किसी को तो वो ले सकता है। तो मैं इसको हो सकता है अपने ट्रैक लिस्ट में रखूँ और फिर जब मुझे कभी अगर अच्छा लगा तो मैं शायद इसको कंसिडर करूँ, बट अभी के लिए मैं क्लियरली IPO के बेस पे तो अवॉइड करने वाला हूँ। सो ये मेरा व्यू है, आपका व्यू कंप्लीटली डिफरेंट भी हो सकता है। सो जो आपका व्यू है प्लीज़ कमेंट में बताएं कि आप अप्लाई करने वाले हो या नहीं। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. I hope इस वीडियो से आपको हेल्प मिली होगी आपका खुद का डिसीजन लेने में।